बिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा मैं यहां अपने दीमन साथी का नाम जानने आए हमारे भाग्ये तो एक दूसरे से जुड़े हैं इसका संकेत तो प्रभू श्री गडेशी ने भी दिया तब इससे पहले मैं तुम्हारे लिए कुछ करू, तुम्हें अपने फ्रेम की परीक्षा देनी होगी किंतु पांचे परिक्षाओं में तो मैं उत्रिर हो चुकी हूँ यह तुम्हारे कौशल की नहीं फ्रेम की परीक्षा है यदि मैं परीक्षा में सफल हुई, तो आप मुझे क्या देंगी? उन प्रश्णों के उत्तर, जिने लेकर तुम यहां तक पहुँची हो और मैं तुम्हारे राजकुमार को तुम्हारे निकट भी लेकर आऊंगी, यह मेरा वचन है किन्तु तुम्हें एक परीक्षा देनी होगी उस कटार के वार से आहत होने में तुम हिच किचाओगी नहीं, स्थिर रहोगी प्रुम्हें प्रूम्हें तुमने प्रमानित कर दिया, तुम्हारा प्रेम सच्छा है, तुम जो चाहिए मांग सकती हो तो मुझे बताई कि वो कौन है, जिने मैं आपना सर्वस्वेसमर्पित कर चुकी हूँ, उनका नाम क्या है? मैं इसका उत्तर ढूणने में तुम्हारी सहायता अवश्य करूंगी, किन्तु तुम्हे मुझे उनके बारे में कुछ जानकारी देनी होगी आओ मेरे साथ तो बताओ, वो दिखने में कैसे हैं? जैसे कोई बलशाली योधा हो, भयंकर असूर योधा या नहीं वो तो तुरी देव के अवतार लगती है प्रभुशी गणेलची ने भी कहा था वो देवता समान होंगी तो फिर क्या वो ऐसे दिखाई देते हैं? वो नरायन तो नहीं थे ये तो मैं जानती हूँ किन्तु उनके मुख पर मुस्कान बिलकुँ नरायन जैसे ही थी अर्थात वो नरायन के संभन्दी है उनके ही कोई वन्शज तो क्या वो ऐसे है? हाँ, वो धरड़दारी तो है अर्थात ऐसे आकर्शन माला मुख तो श्री कृष्ण की कुल में ही संभव है किन्तु उनके मुख तो श्री कृष्ण की कृष्ण किन्तु उनके मुख तो श्री कृष्ण तो ये है वो राजकुमार जो स्वप्र में आकर तुम्हारे रिदय में बसके हैं इनका नाम अनिरुध है प्रभू श्री कृष्ण की पौत्र है तो उनसे मेरी भेट कप कराएंगी आप आपने वचन दिया था उसे पूरा करेंगी न मुझे उनसे मिलाएंगी न मैंने वचन तो दिया था किन्तु लीला धर है श्री कृष्ण मैं उनके पास जाकर इन्हें वहां से कैसे लेकर आऊंगी तो शायद मेरे भाग्य में उनसे मिलना लिखा ही नहीं है तुम्हारे भाग्य में ना होता तुम्हे भला वचन क्यों देती मैं अपना पूरा प्रयास करूंगी किन्तो उसके लिए मुझे तुम्हारे ही समान श्री विग्नहर्ता गणीश का आश्रवाद चाहिए यदि उनसे तुम्हारी भेट नियत है तो विग्नहर्ता अवश्य सहायक बनेंगे अब क्या होगा प्रभू? देवी चित्रलेखा ने उचित कहा जब तक प्रभू श्री कृष्ण का ध्यान अनिरुद्ध पर रहेगा उन्हे वहां से लाना कठिन होगा किन्टु देवी उचा और अनिरुद्ध की अभी भेट होना आवश्यक है अन्यथा नरकासुर के पापों के अंत में और देर होगी नरकासुर का धर अब तक सभी राजकुमारियों पर जाच कहोगा जाओ जाकर देखो तुम चिंता मत करो उश्या तुम अपने घर जाकर प्रतीक्षा करो मैं अपनी माया का प्रयोग कर तुम्हारा प्रयोजन सित्ध करने का पूरा प्रयास करूंगी आपका बहुत बहुत धन्यवाद अब मुझे युक्ति का प्रयोग करना होगा जिससे प्रभू श्री कृष्ण का ध्यान अपने पोत्र पर ना रहे। तुम आप ऐसा क्या करेंगे प्रभू? भक्ती के आगे सभी प्रयास फीके पड़ जाते हैं। मैं श्री कृष्ण की भक्ती करूँगा। भक्ती भाव से उनकी स्तुती करूँगा। ओम क्रिश्ना आए नमहा ओम नमो भगवते वासुदेवाए मैं दुआरका दू पहुँच गई बस अब किसी प्रकार भीतर जाना है कि ढुआ है टे ते किसी प्रकार को भीतर जाना है बात को किसी प्राश में भीतर जाना है इंका नाओ अनिरूद जिरूद मिल गिया दोआर यहां तो स्वयम श्री कृष्ण विराजमान है यहां तो स्वयम प्रभू श्री कृष्ण विराजमान है ऐसे में मैं अनिरुत को लेकर नहीं जा सकती नारायनम गदाजक्षम गोविंदम कीर्थिभाजनम गोवर्धन उधरम देवं भूधरम भूवनिश्वरम प्रभू श्री कृष्ण पर तो मेरी स्तूती का कोई प्रभाव नहीं हो रहा है फिर कैसे होगा उशा और अनिरुद्ध का मिलन जो नरकासुर के अंत के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है ओम क्रिश्णाए नमहा ओम नमो भगवते वासु देवाए मेरी पूजा प्रभू तक क्यों नहीं पहुँच रही है गडेश शी इतनी देश से प्रभू श्री कृष्ण की भक्ती कर रहे है किन्तु उन्होंने अभे तक दर्शन क्यों नहीं दिये कहीं प्रभू की योजना विफल हुई तो फिर चित्रलेखा कैसे सबल होगी और वो नहुआ तो हम बाणा सुर के शोनतपूर में ही रह जाएंगे में बाणा प्रभू की याईएंगे लगता है प्रभू को मेरे यहां होने का अभास हो गया, वो और सतार खो गये हमारे भागे तो एक दूसरे से जुड़े, इसका संकेत तो प्रभू शी गणेश जी ने भी दिया हे प्रभू गणेश शी, मेरी सहायता कीजिये, मुझी एक निश्ट होकर एक आगरता से प्रभू की भक्ति करनी होगी तो शीगरता कीजिये, इससे पहले की प्रभू श्री कृष्ण भाहा चित्र लेखा को देख ले विग्न हर्ता श्री गणेश रक्षा कीजिये, रक्षा कीजिये है प्रभू गणेश री श्री कृष्ण गोविंदाए वासुदेवाय नमहा लगता है प्रभू ने मेरी सुन ली प्रणाम प्रभू प्रणाम प्रभू अंतितह मुझे आपके दर्शन प्राप्त हुए था पार्वति नंदन गणेश किन्तु मुझे बुलाने के लिए इस आराधना की क्या आवशक्ता थी तो अ वैसे ही आजाता कार्य बहुत आवश्यक था संदेश भिजवाने का समय नहीं था प्रभू अच्छा ऐसा क्या कार्य था वो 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 कष्ट में हैं प्रभू मुझे उन राजकुमारियों की चिंता हो रही है प्रतिशोद की अगनी में नर्का सुर धर्ती की सभी दोश राजकुमारियों की आहुती देना चाहता है उनकी पीड़ा उनके कश्ट का ग्यान है मुझे किन्तु समय से पहले तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता आपके समान मैं भी तो नियती से बंदा हूँ अब मैंने यहां से उशा के पास ले जाती हूँ किन्तु कैसे अब मेरे प्रस्थान का समय है रुकिये प्रभू आपके दर्शन से मेरा जीय भी भरा नहीं मेरी आखों को त्रिप्ती तभी मिलेगी जब मैं आपकी मुस्कान आपके कमल लयन और आपके मनोहर रूप को ठीक से निहार लूँगा कानह, गोविंद, कनहिया, माधव, श्याम, अच्युत, द्वारिकाधीश, श्यामसुंदर, हरी, विश्नु, रिशिकेश, जगननात, कंजलोचन, मोहन, मुरलीधर, नारायन, साक्षी गोपाल, मतुरानात, बैकुंठनात आपके इन अनन्त नामों की भाती, आपकी लीला भी अनन्त है, आपके भक्त जिस नाम से आपको पुकारते हैं, आप उसी रूप में दर्शन देते हैं और तो और प्रभू आपकी मधूर वंशी की द्भने का अद्भुत सम्मोहन है बस गनेशी बस आपका कार्य समपन हो चुका है अब मुझे यहां रोकने की कोई अवशक्ता नहीं है जी जो आप चाहते थे वो हो चुका है आपको पता था प्रभू हरी अनंत हरी लीला अनंता ये मैं क्या कर रहा था जिन्होंने अपनी लीला से संसार को मोहिद किया है उनसे लीला करने का प्रयास कर रहा था किन्तु ये भी तो आपकी ही लीला है प्रभू जो हुआ उसका होना अनिवायर था इसलिए मैंने उसे होने दिया नियती के बहाव को आगे बढ़ने के लिए जो भी महत्वपूर न होगा उसमें मैं सरा सहायक बनूंगा कौन है वहाँ वहाँ वरिक्ष के पीछे कौन हो तुम चलो देखते हैं यहाँ तो वस चित्र है किन्तु सतर्क हो जाओ लगता है किसी की माया है यह प्रभू मैं चाहता था चित्रलेखा अपने कार्य में सफल हो किन्तु मेरी वास्तविक इच्छा तो उन राजकुमारियों को नरकासुर से मुक्त कराने की है माता कामाख्या से अपने प्रतिशोग को पूरा करने के लिए नरकासुर धर्ती की इन सभी निर्दोष राजकुमारियों से विवाह कर उनका जीवन नश्ट करना चाहता है मेरी मायावीनी इन्हें तार्णा देने की जगा इनकी सुरक्षा कर रही है मेरे हातों का खिलोना मुझे जुबा है मेरे कारण ही तुम सभी कास्ते तो है और मेरे ही आदोईशों का पालन नहीं कर रही हो इन्तु मैं ऐसा होने नहीं दूंगा कौन सी माया का प्रभाव है ये जो मेरे प्रहार को ने उन्हें अपने उपर ले लिया मैंने अपनी माया से तुमें बनाया था और अपनी माया से ही तुमें नश्ट भी करूँगा मेरी माया भी नहीं जो तुमारी ठाल थी वो तो नश्ट हो गई अब तुमारे पास केवल एक ही उपाय है द्यान चोड़ो और विवा का चोड़ा उठाओ और उससे विवा करने के लिए द्यान चोड़ो और विवा का चोड़ा उठाओ और उससे विवा करने के लिए द्यान चोड़ो जाल कर दो कि अभाने का परिना भी जात्यों! अब देखता हूं, मेरी अगनी का ताप अधिक देर रहता है यह तुम्हारा तब! तूटेगा, अश्य तूटेगा, तुम्हारा यह ताप ताप! मुर्ख नरकासुद! यह राज़कुमारियं तो प्रभू के ध्यान में थी, कि तूट इनके ध्यान को तब बनाने का कादि तुम ने किया है, जिसका ताप तुम्हे अवश्य सहना होगा। सपने उन्ही के साकार होते हैं, जो उन्हें पूरा करने के लिए बड़ी से बड़ी कठनाई का सामना करने को ततपर रहते हैं। कि अवश्य सहना होगा।